हेलो फ्रेंड्स, हमारे YouTube channel Financial Siksha में वापस स्वागत है। मुझे आशा है कि आप सब अच्छे होंगे। आज हम credit card ke kuch nuksaan के बारे में चर्चा करने जा रहे हैं। Credit card हमारी ज़िंदगी के एक अहम हिस्सा बन चुका है। आसान उपयोग, ऑफर्स, कैशबैक और रिवॉर्ड पॉइंट्स आदि सुविधाओं के वजह से ये सबसे पॉपुलर पेमेंट ऑप्शन बनते जा रहे हैं। लेकिन Credit Cards के गलत इस्तेमाल के वजह से आप बुरी तरह से फंस भी सकते हैं और कर्ज में डूब सकते हैं। चलो विस्तार से समझते हैं credit card नाम का ये प्लास्टिक के टुकड़े को। Credit card एक ऐसा टूल है जो बिना पैसा होते हुए भी आपका जेब गर्म रख सकता है। Credit card आपको 45 से 50 दिन तक ब्याज मुक्त क्रेडिट देते हैं, मतलब आप खर्च करें आज और उसका पैसे भरने हैं 45 दिन बाद, है ना इंटरेस्टिंग। जब मेरे पास कोई credit card नहीं था, बहुत तरसता था। एक एक करके कुल नाइन कार्ड्स हो चुके थे, लेकिन कुछ दिन पहले एक छोड़ के सारे के सारे बंद कर दिए। चलिए पहले Credit Cards के डिसएडवांटेजेस को समझते हैं। नंबर वन, हिसाब से ज़्यादा आसान आवेगिक खर्च। आपके पास पैसा हो या ना हो, credit card के जरिए आप कुछ भी खरीद सकते हैं। ये एक डेंजरस फैसिलिटी है। मान ले कुछ खरीदने को बहुत मन हो रहा है जो आपकी बजट के बाहर हो और फिलहाल आपके पास उतना पैसा भी नहीं है। ऐसे में अगर आपके पास credit card होंगे, आप वो सामान खरीद पाएंगे, बाद में भले ही हाई इंटरेस्ट पे ईएमआई भरते रहे। एक दो करके छोटे छोटे खर्चे भी मिलकर एक बड़ा अमाउंट बन जाते हैं। बाद में जब बिल जनरेट होता है, हम अक्सर टेंशन में आ जाते हैं। ये आपका बजट को बिगाड़ देता है। Credit card के मदद से एक से एक महंगा सामान हम खरीदते जाते हैं, सोचते हैं पैसा तो बाद में ही भरना है, तब तक जुगाड़ कर लेंगे। देखिए, अकाउंट से तुरंत पैसा कटना एक अलग फीलिंग है जो सीधा दिल पर लगता है। खर्च के तीन फीलिंग्स है। पहला है कैश पेमेंट जो सबसे ज़्यादा लगता है, दूसरा है यूपीआई और डेबिट कार्ड पेमेंट, ये थोड़ा सा कम महसूस होती है। लास्ट में आती है credit card, ये चीज़ें खरीदने वक्त खुशियाँ लेकिन 45 दिन बाद बहुत बड़ा झटका देता है। Number two, high interest rate. भले ही 45 दिन का इंटरेस्ट मुक्त पीरियड है, लेकिन अगर आप समय पर बिल भर नहीं पाए, 36 से 50 प्रतिशत तक एनुअल इंटरेस्ट रेट लगते हैं कुल बकाया के ऊपर, जो कि डेली बेसिस पर कॉम्पाउंड होते हैं। आप बोलोगे ईएमआई कन्वर्ट करवा लेंगे, लेकिन वो भी कुछ कम नहीं है, 20 से 25 प्रतिशत तक इंटरेस्ट लगते हैं, साथ में प्रोसेसिंग फी अलग से। हाँ, आप अगर खरीदने की वक्त ही ईएमआई करवाते हैं तब 13 से 16 प्रतिशत तक इंटरेस्ट होते हैं, लेकिन ये फैसिलिटी आपको छोटे छोटे खरीदारी पर नहीं मिलते हैं। कुल मिला के यही कहना है कि अगर प्रॉपर तरीके से इस्तेमाल नहीं किया, credit card आपको आसानी से कर्ज की दलदल में धकेल सकते हैं।
फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले बोलना चाहता हूं कि ऐसा वैल्यूएबल वीडियो बनाने के लिए हमें बहुत समय और मेहनत लगता है। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आती है तो लाइक, शेयर और कमेंट्स करें और हमारा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को ऑल पर सेट कर दे ताकि नया वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत पाए। नंबर थ्री, मिनिमम ड्यू का मायाजाल। Minimum due option credit card कंपनियों के द्वारा बिछाया हुआ एक बहुत बड़ा जाल है। मान ले आपने हिसाब से ज़्यादा खर्च कर दिए हैं, अब जो बिल आएगा वो पे करना आपके लिए मुमकिन ही नहीं है। बिल एक वरदान के साथ आता है। बिल में लिखा है टोटल ड्यू तीस हजार रुपये और मिनिमम ड्यू फिफ्टीन हंड्रेड रुपये। मतलब सिर्फ फिफ्टीन हंड्रेड पे करके आप हैवी लेट फाइन, पैंतालीस दिन के इंटरेस्ट फ्री पीरियड और क्रेडिट स्कोर ये तीनों को बचा सकते हैं। है ना सचमुच का वरदान? लेकिन आपको अंदाजा नहीं कि ये वरदान कोई श्राप से कम नहीं। मिनिमम ड्यू जो कि कुल आउटस्टैंडिंग के लगभग पाँच प्रतिशत होते हैं, वह पे करने के बाद बाकी अमाउंट पे लगते हैं तीन से चार प्रतिशत तक का मंथली हैवी इंटरेस्ट। ये इंटरेस्ट उस दिन से कैलकुलेट होगा जिस दिन आप वो ट्रांजैक्शन किए थे। ऐसे मिनिमम पेमेंट कर करके आप खुद का कितना नुकसान करते हैं आपको अंदाजा नहीं। नंबर फोर, बहुत सारा हिडन कॉस्ट। Credit Cards पे बहुत सारा ऐसा फीस या चार्जेस हो सकते हैं जो हम कभी ध्यान नहीं देते, जैसे कि joining fees, annual fees, surcharge, EMI processing fees, late payment fees आदि। Credit card कंपनी हर जगह आपसे ट्रिक करेंगे, बोलेंगे ज्वाइनिंग फीस फ्री है, अगर आपने एक महीने में टेन थाउजेंड स्पेंड किया तो ज्वाइनिंग फीस वापस मिल जाएंगे। ज्वाइनिंग फीस वापस पाने के लिए आपने कर दिए दस हजार का फिजूल खर्च, फीस वापस आया जरूर, लेकिन रिवॉर्ड पॉइंट्स के रूप में। अब रिवॉर्ड पॉइंट्स रिडीम करने के लिए फिर से फिजूल खर्च करेंगे, बस लगे रहो मुन्ना भाई। एनुअल फीस के मामले में भी सेम ट्रिक यूज होते हैं। कोई महंगा आइटम खरीदने का वक्त ईएमआई फैसिलिटी लेंगे तो भी लगते हैं 200 से 300 का प्रोसेसिंग फीस, कोई भी फीस या इंटरेस्ट हो 18% जीएसटी ऐड होके आएंगे। आपको झांसा मिलेगा नो कॉस्ट ईएमआई का, लेकिन वहां पे भी प्रोसेसिंग फीस और जीएसटी के चक्कर, ऊपर से ज़्यादातर कार्ड्स ईएमआई वाला ट्रांजैक्शन पे आपको कोई रिवॉर्ड पॉइंट्स भी नहीं देते। लेट पेमेंट वाला गलती तो आप गलती से भी ना करें, यहाँ लगता है 500 से 1500 तक का हैवी फाइन और उसके साथों साथ टोटल आउटस्टैंडिंग पे इंटरेस्ट लगना शुरू हो जाएंगे, ऊपर से आपका क्रेडिट स्कोर भी गिर जाएगी। Credit card में और एक डेंजरस फैसिलिटी है, वो है एटीएम मशीन में स्वाइप करके कैश विड्रॉयल करना। मान ले बहुत इमरजेंसी में आपने credit card से कैश विड्रॉयल किया, यहाँ आपको दो प्रकार के चार्ज लगेंगे। एक है विड्रॉयल अमाउंट का तीन से पाँच प्रतिशत ट्रांजैक्शन चार्ज जो कम से कम तीन सौ से शुरू होती है। दूसरा है विड्रॉयल अमाउंट के ऊपर सालाना पैंतीस से पचास प्रतिशत ब्याज जो डेली बेसिस पर कॉम्पाउंड होते हैं।
Number five, credit card fraud होने की संभावना। टेक्नोलॉजी के दो साइड होते हैं। फ्रॉडस्टर्स टेक्नोलॉजी के मदद से चुटकी में आपको चुना लगा सकता है। Card cloning, OTP hacking, reward points scam, website cloning आदि के मदद से आप वो पैसा खो सकते हैं जो आपके है भी नहीं, लेकिन बाद में बिल जरूर भरना है। लोगों को हजारों कॉल्स आते हैं कि आपका credit card में इतने पॉइंट्स है, रिडीम करने के लिए कार्ड डिटेल्स और ओटीपी मांगेंगे, अगर आपने गलती से दे दी, हो गया कल्याण। गूगल सर्च या अननोन पेमेंट लिंक पे क्लिक करके आप वेबसाइट क्लोनिंग के शिकार बन सकते हैं। फ्रॉडस्टर्स दिखने में एकदम same to same bill payment website बना के रखे हैं। आजकल वाईफाई पेमेंट फैसिलिटी भी बहुत खतरनाक है, जो बिना पिन या ओटीपी के काम करते हैं। आपका कार्ड अगर चोरी हुआ, कार्ड ब्लॉक करने तक चोर आसानी से तीन चार जगह ट्रांजैक्शन कर ही देंगे। देखिए, ऐसा नहीं है कि credit card के सिर्फ नुकसान ही है। आपको पहले नुकसान के बारे में इसीलिए बताया ताकि आप सतर्क रह पाए और होने वाले नुकसान को एडवांस में समझ पाए। कुछ भी करने से पहले फायदे से ज़्यादा नुकसान को परखना जरूरी है। फायदा नहीं होगा चलेगा, लेकिन नुकसान नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट वीडियो में हम मिलेंगे credit card के कुछ फायदे के साथ। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही एक जरूरी विषय के साथ। तब तक के लिए bye bye, see you soon.